Hello friends, Rasoi Meena Ki channel में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, हम बनाएंगे इस दीपावली पे बहुत ही धमाकेदार mithai. तो mithai देखने के लिए, अगर बाहर वाला mithai देखने के लिए पसंद करते हैं हमको, तो सब्सक्राइब करें Rasoi Meena Ki चैनल को, बेल आइकन नोटिफिकेशन जरूर क्लिक करें। तो ये मैजिक mithai बनाने वाले हम ले लिए हैं फ्रेंड्स Petha. शायद इस तरह की mithai आप लोग नहीं खाए होंगे, ना सुने होंगे, ना देखे होंगे। तो इनको हम कट करेंगे। ये दो kg के petha वाले कद्दू है, तो इनसे बहुत कुछ बनते हैं, इसीलिए हम आप लोगों के सामने ये mithai बना के दिखाएंगे। अगर नए हैं हमारे चैनल पर तो सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन नोटिफिकेशन जरूर क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाली हर video आप तक पहुंचे। और अगर पहले से कर रखे हैं फ्रेंड्स तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो देखिए ये दो kg के हैं, हम एक ही kg के बनाएंगे। आप लोग पूरा फैमिली है तो ये पूरे Petha का बना सकते हैं। तो हम यहाँ से इनको कट कर लेते हैं, साइड से इस तरह से कट कर लेंगे। फिर से हम इनमें कट करेंगे इस तरह से। देखिए अब आपको क्या करना है, बारीकी से देखिएगा। यहाँ से हम इनका छिलका थोड़ा मोटे दल में निकालेंगे। देखिए इस तरह से सभी का छिलका हम उतार लिए। कुछ इस तरह से आपको छिलका उतारना है। अब रह गई बीज की बारी, तो बीज को आपको इस तरह से यहाँ से कट करके आराम से निकाल दें। इनको जो सॉफ्ट वाला भाग है ना, अच्छे से निकाल देना है एकदम आराम से। तो कुछ इस तरह से आपको इनका सारे पल्प निकाल देना है और पानी में ले लेना है। तो इसी तरह से सबको हम निकाल लेंगे। यहाँ पे सभी का पल्प निकाल लिए हैं हम, आप देख सकते हैं। इस तरह से कोई भी आपके पास कद्दूकस है उनको ले ले और मोटे वाले से थोड़ा कद्दूकस कर दे इनको इस तरह से आराम से। तो देख सकते हैं बिल्कुल आसानी से ये इसी तरह से आएंगे। तो हम कद्दूकस कर लेते हैं सबको। यहाँ पे सभी Petha वाला कद्दू को कद्दूकस कर लिया, आप देख सकते हैं कितना बढ़िया है। पानी में इसलिए कद्दूकस किए फ्रेंड्स कि इनमें काफ़ी स्टार्च जो होता है ना रहते हैं। देखिए तो इसी तरह से हम लेके चलते हैं गैस के पास, सारे पानी में से छान के हम इनको बॉईल करेंगे। यहाँ पर हम पहले से ही गर्म पानी चढ़ा दिए थे इनको गर्म होने के लिए। तो ये मैजिक mithai बनाने के लिए थोड़ा सा इनको बॉयल करना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। तो हम इनको किसी भी कलछी छोलनी से इस तरह से ले लेंगे पानी में। देखिए तो सब Petha वाला जो कद्दू थे ना उनमें ले लिए हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे हम लेंगे इनमें आधा छोटा चम्मच नमक और आधा छोटा चम्मच Lemon juice, ज़्यादा नहीं लेना है इसमें। और इनको अच्छे से मिला दे सभी को बढ़िया से। मिलाने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, बस पाँच मिनट ढक के अच्छे से बॉयल होने दीजिए। पाँच मिनट हो गए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम देख लेते हैं इनको। और उसके बाद आपको क्या करना है, देखिए कितना बढ़िया से ये बॉयल हो गया है। तो गैस कर देती हूँ यहाँ पर मैं ऑफ, और एक बर्तन में छन्नी लगा ली हूँ, आप देख सकते हैं। और यहाँ से इस तरह से इनको सबको छान लूँगी ताकि अच्छे से पानी निकल जाएगा। तो सबको मैं इसी तरह से छान लूँगी।
तो यहाँ पर अच्छे से पानी इनका सारा निकल जाएगा। तो देखिए एक कटोरी Rabdi यानी कि ढाई सौ ग्राम Rabdi ये घर का ही बना हुआ है। आप Rabdi के वीडियो अगर देखिएगा काफ़ी जम गए हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैं चम्मच के सहारे इनको ले लेती हूँ। देखिए सबको ले लिए और इनको बस थोड़ा सा गर्म करना है क्योंकि घर के बने हुए हैं तो ज़्यादा हमको भूनना भी नहीं पड़ेगा, घी भी नहीं लेना है। तो Rabdi का video मैं Rasoi Meena ki चैनल पर डाल चुकी हूँ, आप जाकर वहाँ देख सकते हैं। इनको थोड़ा सा मैं दो मिनट भून लेती हूँ। यहाँ पर Rabdi को खाली भूनना था फ्रेंड्स, जो अच्छे से ये भून गए हैं। और अब हम एक बॉल में इनको निकाल लेते हैं। सारे Rabdi को इसी में निकाल लूँगी। सारे Rabdi को एक बॉल में निकाल लिए हैं फ्रेंड्स। इसी कढ़ाई में हम अब mithai बनाने का तैयारी करते हैं। तो गैस को ऑन कर लिए हैं, गैस मीडियम पर है। आधा cup चीनी, तो पानी हम इसी cup से लेंगे, मात्र आधा cup से भी कम, बस थोड़ा सा पानी, यानी कि देखा जाए तो चार चम्मच पानी। और इसी में हम लेंगे जो आधा Lemon juice बचे थे ना, इनको भी इसमें ले लेंगे। और साथ में हम ले लेंगे कूटा हुआ दो इलायची, ताकि अच्छे से ये इनमें सारा फ्लेवर आ जाए। अब चीनी को घुलने तक हमको चलाना है। चीनी अच्छे से यहाँ पे घुल गए फ्रेंड्स। यहाँ पे लेंगे ग्रीन वाले फूड कलर, और इनसे recipe मतलब जो mithai बनाने वाले हैं ना, बहुत खूबसूरत लगेंगे। तो यहाँ पे फूड कलर हम हाफ pinch लिए थे फ्रेंड्स, तो बस दिखाते हैं आप लोगों को। इस तरह से होना चाहिए चिपचिपा, ये खुद ही हो जाएंगे एक से दो तार। तो देखिए यहाँ पे सारे पानी हम इनका निचोड़ करके एक बाउल में ले लिए फ्रेंड्स। अब इनको आहिस्ता से चाशनी में ले लिए हैं। अब इनको अच्छे से पकाएं, करीब इनको मीडियम गैस पे पाँच मिनट तो पकाना ही पड़ेगा आपको। यहाँ पे पहले से हम एक ट्रे में ग्रीसिंग करके बटर पेपर को रख ली हूँ मैं। यहाँ पे देखिए इस तरह से कुछ काजू बादाम, आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट्स है ना, वो आप सब इनमें ले सकते हैं। चलिए इसी तरह से इनको हम अच्छे से चाशनी को पका लेते हैं। इनमें यहाँ पे तीन से चार मिनट चलाते हुए हो गए हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे चीनी अच्छे से एकदम देखिए एब्जॉर्ब हो गए हैं, कितना बढ़िया से। यहाँ पर देखिए दो मिनट में फ्रेंड्स ये कितना बढ़िया ड्राई हो गए हैं। तो अब हम सेट करते हैं फ्रेंड्स। और यहाँ पे ले लेते हैं जो ट्रे हम सरियाए थे ना ग्रीसिंग करके, तो बस एक साइड में ही पहले हम इनको अच्छे से सेट कर लेते हैं। और थोड़ा सा Rabdi इस तरह से Rabdi के सभी जगह बिछा देना है। तो अच्छे से Rabdi को भी सेट कर दिए फ्रेंड्स। यहाँ पर अच्छे से एक छोटे चम्मच से हम इनको सेट कर देते हैं इस तरह से। तो बाकी जो इनमें जो ड्राई फ्रूट्स बच गए हैं फ्रेंड्स, इन पर इस तरह से ले लीजिए। अब सेट होने के लिए इनको करीब आधे घंटे के लिए इनको छोड़ दे एकदम बाहर, फ्रिज में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। तीस मिनट हो चुके हैं यहाँ पर अच्छे से आप देख सकते हैं, तो काफ़ी सेट हो गए फ्रेंड्स। अब हम यहाँ पे एक प्लेट को इस तरह से ले लेती हूँ और आराम से इनको पकड़ते हुए इस तरह से पलट लूँगी और आहिस्ता से बटर पेपर आराम से, देखिए कितना बढ़िया से निकल गए ना। तो अब क्या करना है, इनको इस तरह से कट करना है, आराम से कट कीजिएगा। और ये मिठाई यकीन मानिए आप कभी नहीं बनाए होंगे फ्रेंड्स, इस दीपावली पर इस तरह के मिठाई आप ज़रूर बनाइए फ्रेंड्स। तो अब हम आराम से, आपकी मर्ज़ी जिस तरह से आप कट करना चाहते हैं इनको कट कर लीजिएगा। ये फ्रेंड्स ये बर्फ़ी बनकर तैयार हो गए, आप देख सकते हैं कितने खूबसूरत है। तो इस तरह से प्लेटिंग हम कर लेंगे। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है फ्रेंड्स। और कैसी लगी हमारी वीडियो आपको? यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अगर नए हैं हमारे चैनल पर, सब्सक्राइब करके बेल आइकन नोटिफिकेशन ज़रूर क्लिक कीजिएगा फ्रेंड्स। देखिए इस तरह से इस दीपावली पर मिठाई बनाए, कितनी टेस्टी और स्वादिष्ट और देखने में खूबसूरत फ्रेंड्स ये मिठाई है। यानी कि इनका नाम है मैजिक मिठाई। तो इस तरह से आप भी बनाइए और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा ज़रूर कि कैसी लगी हमारी मिठाई। तो मिलते हैं इसी तरह से एक नई वीडियो लेकर के, तब तक के लिए थैंक यू.